सो हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है, जब यहाँ पे Xiaomi HyperOS को लॉन्च किया गया था Android 14 पर बेस्ड। यहाँ पे हमारा फर्स्ट Xiaomi smartphone था Redmi K60 Ultra, जिसमें HyperOS का अपडेट हम सभी को रिसीव हुआ था। अब यहाँ पे Xiaomi ने HyperOS 2.0 का स्टेबल बिल्ड यहाँ पे रेडी कर दिया है। कौन से Xiaomi smartphone के लिए रेडी किया गया है, कब तक रोल आउट किया जाएगा, एक्सेप्टेड release date उस वाले अपडेट की क्या है, ये मैं आपको यहाँ पे शो करने वाला हूँ। सो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर से करके जाइए। सो यहाँ पे Xiaomi ने Redmi K70 Ultra के लिए HyperOS 2.0 का स्टेबल बिल्ड OS 2.0.1.0 VNN CNXM के बिल्ड में यहाँ पे प्रिपेयर कर दिया है और ये स्टेबल अपडेट हमारा एक्सेप्टेड है कि इसको अक्टूबर 10 तक यहाँ पे रोल आउट कर दिया जाएगा Redmi K70 Ultra के लिए। सो यहाँ पे Redmi K70 Ultra के लिए ही अभी ये अपडेट प्रिपेयर किया गया है और इस वाली न्यूज़ को सबसे पहले शेयर करने वाला मेरा Telegram channel है। सो अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है सो आप latest news को यहाँ पे मिस कर रहे हैं HyperOS 2.0 की। सो ये HyperOS 2.0 के स्टेबल अपडेट की पहली एंड पहली एकदम गुड न्यूज़ है जो यहाँ पे निकल के आ चुकी है कि OS 2.0.1.0 stable build prepare हो चुका है और इसको रोल आउट अक्टूबर 10 तक चाइना रीजन में K70 Ultra के लिए कर दिया जाएगा। और जब भी इसको रिलीज़ किया जाएगा, इसके रिगार्डिंग जो भी features आएंगे, डाउनलोडिंग्स आएंगी, एप्लीकेशंस आएंगी, न्यू अपडेट्स आएंगे, सबसे पहले वीडियो क्रिएट कर दूंगा। So hit the subscribe button now and join my Telegram channel now अगर आपको लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन चाहिए HyperOS 2.0 के रिगार्डिंग।